क्या लाब मिलेगा लोटी उसमें लोटी केस कैसे बनेगा लोटी में बता लोटी उसमें लाब लोटी लोटी उसमें लौटी उसमें लोटी आ गाली उफ्तार मुझे डाटिर करता था इस कारण मैं अपने पती से परहशान होकर सेलफास की गोली खाली हूं मत्य पूरुफ कथन एवं मर्ग जांच आरोपी केलाच मीना तुम्हें क्या हुआ है मेरा खेत पर घर है पती केलाच मीना से जगला हो गया था जगला हुआ तो गुस्से में सलफास की दोवी खाली दवा घर में कैसे आई खेती में काम मैं उपयोग हेतू घर पर रखी थी यह घटना कहां और किस समय हुई घर पर कौन-कौन था ग्राम पुराच हिंद्वाडा म खेत पर दो पर एक बचे लगबग घर पर सास गीता भाई ससूर काकी ससूर गणपत दो बच्चे साक्षी और प्रिंस उम्रों चगदवश और बारवश लगवश लगवद थी हॉस्पिटल लेकर कोन आया पती किलाश मीना और देवर जस्वन मीना इसमें डे लोशिप इन नहीं कोई लिमिटेशन नहीं है लोशिप पेज नंबर 62 लोशिप लोटर और दिसीज लोटर मैं साथवी कख्षा में पढ़ती हूं मैं और मेरा एक भाई है घर पर मेरी दादी पिताजी मम्मी भाई रेते हैं दिनांग साथ तीन बाइस को सुवे साड़े दस वजे मम्मी ने खाना बना कर खिराया और मेवा मेरा भाई प्रिंस दोनों स्कूल गए थे स्कूल से लंच के समय स्कूल में पढ़ाई ना होने के विज़े से मम्मी ऐसे बोली कि पढ़ाई ना हो तो आज आना तो में तथा मेरा भाई प्रिंस लंच में करीवन एक बज़े घर आ गए ये घर पर पापा भेंस को देखने के लिए गए थे दादा गनपर्ट मीना मम्मी और दादी घर पर थे मम्मी ने पीने के लिए पानी मांगा इसके बाद बोली कि मेरे कपड़े सुखा फिर कमरे में लेट गई थी बोलने लगी कि भीयू को देखना मैं जा रही हूं मुझे संका हुई कि मेरी ममी ने दवाई खाली है मैंने फिर चाचा दशक को बताई थी फिर परिवार के लोग आगे थे इसक रोश्चा की घटना इसके बियान 11-3 इनको लिये जा रहा है जा रिसके बियान 11-3 को और 169 कराने लगे कि इतनी आपकी पकड़ है पुलिस वालों के साथ में नहीं नहीं रोशुप यह तो पुछ लेते हैं पुछ वाकर लेते कि यह 166 की मियान में किस कानून में अस्ताक्शन होने लगे बताईए आप बताएंगे रुवा सगया डाइडी में साइन नहीं है यह वेच बासर तो पढ़िएगा आपके पास बिगर साइन के विए गागज देदिया आज नहीं साइन नहीं है इसमें साइन नहीं और यह साइन हो रहे साफ्षी मीना तर्पिष्ण अजल शचिए इसमें अजय आप अजय यह आप पर अजय आपके पास में नहीं इस अपके लाब मिले रहा है लोटी इसमें लोटी आफिम एक वेशिगा के तो यह बैटी नहीं बोला है कि मम्मी और पापा के बीच में कोई जगड़ा नहीं होता था, मेरी मम्मी ने गोली क्यों खाई मुझे नहीं मालूम लोशिप, इसमें इनके बैटे के बयान देखेंगे लोशिप, पेज नमबर 75 लोशिप, प्रिंस्वीना, प्रिंस्वीना, प जग के भी बयान लोशिप यही है, रोशिप के मम्मी और पापा का मेरे सामने कोई विवाद नहीं हुआ है, और कोई भी बैटे रोशिप प्रिवक इसचीज की नहीं है, रोशिप यहां, हाँ, हाँ, वो सब एकजिश लिएज बयान लिखाए जा रहे है, याज लोशिप, एके लोडो फिरा फिर रिक ट्राइब को स्क्राओर विए छडिम7 रखो टीए केद बोटच्च अपारव कई घ्रे एल खिर्वज अःटिंगम्am बिंस्ट समर्टम्टरी प्रिफे पर टो टॉट्रमट एलाइब डिनुक ह। page number eight lordship the honorable apex court in the case of lawship state of mp versus sb johri lordship it is settled law lordship that at the stage of priming of charges the court has to prima facie consider whether there is sufficient ground for proceeding against the accused the court is not required to appreciate the evidence and arrive at the conclusion that the material produce are sufficient or not for convicting the accused if the court is satisfied that a prima facie case is made out for proceeding further than a charge is to be framed the charge can be questioned if the evidence which the prosecutor purposes to reduce to prove the guilt of accused even if fully accepted before it is challenged by cross-examination or attributed by the defense evidence if any cannot show the accused committed the particular offense in such case there would be no sufficient ground for proceeding with the trial in the region in the case of worship the honorable supreme court held this this court considered the definition of abatement under section 107 ipc found that the charge and conviction of the appellant for an offense under section 306 not sustainable merely on the allegation of harassment of the disease this court further hides that neither of the ingredient of abatement are attracted on the statement of the disease it's a lot of just go like a relationship a parallel in the relationship ramesh kumar was a start of shatish god lordship effective portion of the lordship a word uttered in a fit of anger or emotion without intending the consequences to actually follow cannot be said to be instigation if it transpired to the court that a victim committing suicide was hypersensitive to ordinary spitulence discord the differences in domestic life quite common to the society to which the victim belong and such pitulence record and differences were not expected to induce a similarly circumstances individual in a given society to commit suicide the conscience of the court should not be satisfied for basing a finding that the accused charges for abetting the offensive suicide should be found guilty next thing fellowship ss chena page 14 abortion abitment involves a mental process of instigating a person or intentionally adding a person in doing of a thing without a positive act on the part of accused to instigate or aid in committing suicide conviction cannot be sustained the intention of the legislature and the ratio of the cases decided by this court is clear that in order of convict a person under section 306 ipc there has to be a clear mens rea to commit the offense it also requires an active act or direct act which led the deceased to commit suicide using no option and that act must have been intended to push the disease into such position he committed suicide in the instant case the disease was undoubtedly hypersensitive to ordinary pitulence discord the differences which happen in our day-to-day life human sensitivity of each individual differ from the other different people have differently in the same situation when we carefully scrutinize and critically examine uh the fact of this case in the light of the certain legal position the conclusion becomes obvious that no conviction can be legally sustained without any credible evidence or material on record against the appellant the order of framing a charges under section 306 ipc against the appellant it would be travesty of justice to compel the appellant to face a criminal trial without any credible material whatsoever consequently the order of framing of charges under section 306 ipc against the appellant is quiz and all proceedings pending against him are also set aside in order to bring a person to come uh a case within the preview of the section 306 ipc conviction under section 306 lordship rajesh versus state of haryana lordship conviction under section 306 ipc is not sustainable on the allegation of harassment without there being any positive action approximate on the time of occurrence on the part of accused which led or compared the person to commit suicide in order of bring person to come a case within the preview of the section 306 ipc there must be a case of suicide and in the commission of the said offense the person who is said to have abetted the commission of suicide must have played an active role by an act of instigator or by doing certain act to facilitate the commission of suicide therefore the act of argument by the person charged with the said offense must be proved and established by the prosecution before he could be convicted under section 306 ipc lordship yes is my lordship pera 23 relation lordship uh honorable court is finding logic on personal of a statement of witnesses it is found that all the witnesses have failed to explain the what kind of harassment was being done by the petitioner of separate 23 they all generally stated that the petitioner threatened of the deceased on account of the previous dispute मैं इतनों पते पर रहती हूँ, घरू काम करती हूँ, मेरी शादी 17 वर्ष पहले कैलाश मीना से हुई थी, मेरे दो बच्चे, बड़ी बच्ची ताक्षी 14 वर्ष की और दूसरा बच्चा 12 वर्ष का प्रिंस मीना है, आज दिनांग 7 तीन बाइस के दिन 12 वजे के लगबग मेरा पती कैलाश मीना ने मुझे गाली गुपतार किया और मुझे टार्चर करता रहता है, मेरे पती कैलाश मीना से परिशान होकर मैंने सलफास की गोली खा ली है, तिर मेरे देवर्ष दश्रत मुझे इलाज हितू, पस यह बयान है, 161 ही, पढ़िए प्लीज, पढ़िए प्लीज, जी, ऑपरिटेव लॉट्शिप, बड़ी लड़की सागशी 14 साल की तथा बंटी 12 साल का मेरी बहन मेरे घर आती जाती थी, किन्तु एक रात के लिए ही आती थी, दूसरे दन सस्राल चल जाती थी, मैं पवित्र के सस्राल आते जाते रहता था, मेरी बहन मेरे से कभी कबार मदद के लिए पैसे ओधार मांगती थी, तो मैं मदद करता था, बाद में वापस कर देती थी, मेरी बहन सीधी साधी थी, अपने घर के बारे में अधिक बाते नहीं करती थी, किन्तु वह अपने आपको घोटन जैसा महसूस करती थी, क्योंकि जमाई खेती करता था, तथा अपने पूरे भाईयों की जमीन, खुद करता है, जिससे अच्छी कमाई होती है, किन्तु वह पैसा क्या करता है, यानि बताता है, क्योंकि वह खेत पर गाउं से अलग कबेलू का मकान बना कर परिवार के साथ मेरी बहन मेरे को अपने घर के बारे में खुल कर नहीं बताती थी, किन्तु ऐसा लगता था, कि वह घर से परिशान है था था, दुखी है, किन्तु इज़त को लेकर मेरे घर पर नहीं बताती थी, कि वह पर वाल प्रत्स नहीं फिरेशान मेरे था, जिए झालनेट थी, और प्रत्सीछ को तोस्त्क्रिशन आज़ते, जिए क्ईशन पराद्सत्ट तु बज़ मेरे था, बतात्स्या था, कि वह चल था, इसकत्त। परिश्याद थी, कि वह भूंदिए। थी, थी, भूएद स्थ मेड़र drinking champagne कि मेड़ें कि अिकि का डिप दिदे या quaisहिसी अवरिए टाओए भजन कि व šब और कि सकते हैं कि फबशर किसा हुआ कि व ऐगड़ एंप में।